एक क्लोज लूप है PQRS। अब देखो एक अच्छा सा सवाल है और ये अक्सर बच्चे डाउट में लेके आ जाते हैं। तो एक PQRS का एक लूप है और उसमें हमने करंट फ्लो करा दिया, हमको नहीं पता किस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, बट उसी के प्लेन में, लूप के प्लेन में फोर्स F1 है, F2 है, F3 है, वो लगा दिया गया है। तो हम लोगों को एक ऐसा PQ जो आर्म है इस पे फोर्स की वैल्यू नहीं दिया हुआ है, तो उस पे हमें फोर्स निकालना है। हम सबको पता है कि आ, अगर इसमें करंट फ्लो हो रहा, मैग्नेटिक फील्ड की पहले डायरेक्शन देख रहे हैं किधर लगाया है, यूनिफॉर्म magnetic field B। अब अगर इस पे करंट या तो इस लूप में क्लॉकवाइज फ्लो होगा या तो एंटी क्लॉकवाइज फ्लो होगा। अब यूनिफॉर्म magnetic field है, ये वाला जो चीज़ है यूनिफॉर्म magnetic field है, तो नेट फोर्स तो जीरो होगा चार्ज पार्टिकल पे, ये तो बात क्लियर है। जितने भी चारों कंडक्टर हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इन सभी पे नेट फोर्स तो जीरो होगा, F1, F2, F3। But अगर मैं इसमें या तो इसमें करंट क्लॉकवाइज होगा या तो इसमें करंट एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो अब देख लेते हैं कि करंट किधर होगा, क्लॉकवाइज होगा या एंटी क्लॉकवाइज होगा, क्योंकि अगर इस पे करंट इधर आएगा तो एल क्रॉस बी फोर्स इधर आ जाएगा, जो कि गलत है, ठीक है। तो भाई फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है बिल साइन थीटा मैग्नीट्यूड में, और स्केलर में अगर बात करोगे तो I L cross B होता है। तो इसमें ना तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दिया ना ही करंट की डायरेक्शन दिया, तो सबसे पहले वही प्रिडिक्ट कर लेते हैं, नहीं दिया ना, और in the plane of the loop force उसी के प्लेन में है, तो करंट या तो अगर मान लो करंट ऊपर फ्लो हो रही तो एल क्रॉस बी करोगे तो फोर्स इधर आ जाएगा, इसका मतलब हुआ कि गलत है, करंट उधर से आ रही होगी, उधर से आ रही होगी ऐसे, तब जाके एल क्रॉस बी करोगे तो इधर आएगा, ठीक है। चलो तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के प्लेन में नी अंदर लगा देता हूँ, और करंट अगर मैं इधर से फ्लो करा दूँ तो भी जाके ये फोर्स बाहर आएगा, क्लियर। तो इस लूप को मैं यहाँ बना लेता हूँ आपको समझाने के लिए। ये यहाँ पे एक लूप ऐसे है और इस लूप पे इधर गया फोर्स F1 और इधर आया फोर्स F2 और इधर आया फोर्स F3। अब हम सबको पता है कि फोर्स PQRS, ये P है, ये Q है और ये R है और ये S है। तो यहाँ से जो नेट फोर्स है उसकी डायरेक्शन दिखाया हुआ है, तो इसमें जो करंट है वो ऊपर से ऐसे आ रही होगी और मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के अंदर होगा, तभी जाके इस पे फोर्स बाहर की डायरेक्शन में आएगा। एल क्रॉस बी करोगे, एल क्रॉस बी करोगे, एल क्रॉस बी करोगे, करंट ऐसे फ्लो हो रही, तो करंट इसमें क्लॉकवाइज आ रही है और मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के प्लेन के अंदर है।
क्लियर है? ये इतनी सी बात सबको समझ में आए। अब एक कॉन्सेप्ट हम सबको पता है कि नेट फोर्स सभी पे, इन सभी पे, इस पूरे लूप पे नेट फोर्स इस पूरे लूप पे जीरो होना चाहिए। मतलब अगर तीन फोर्स लग रहे हैं तो चौथा इस पे जो लग रहा है वही तो हमें निकालना है, तो उसकी भी वैल्यू इन सभी के इक्वल मतलब होगी, तभी तो जाके नेट फोर्स जीरो होगा भाई। आ रहा समझ में? तो जिधर भी आ रहा, हम सबको पता नहीं अब किधर आ रहा, लेकिन जिधर भी आ रहा होगा नेट फोर्स जीरो होगा। अब ये ये वाला जो कंडक्टर है, ये अगर इसमें करंट ऐसे फ्लो हो रही है और magnetic field बोर्ड के अंदर है, तो इस पे एल क्रॉस बी, तो जो इस पे जो फोर्स आएगा वो कुछ इस डायरेक्शन में आएगा, उसको मैं एफ बोल देता हूं और इसी की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है। एल क्रॉस बी जो इसके परपेंडिकुलर होगा, भाई एल क्रॉस बी में फोर्स तो हमेशा लेंथ और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर होगा, क्रॉस प्रोडक्ट है ना भाई, तो एल तो एफ तो एल एल और बी ऑलवेज परपेंडिकुलर होंगे एफ के। तो ये अब यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल वाली लाइन है डॉट डॉट डॉट, ये ऐसे है और वर्टिकल वाली लाइन कुछ ऐसे है। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि ये सारे फोर्स हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में है, तो ये जो वर्टिकल से थीटा डिग्री पे, इसको भी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कर दें, कुल मिला के रिजॉल्व कर दें। तो अगर ये अल्फा है तो एफ की वैल्यू, एफ का एक कंपोनेंट ऊपर आएगा जिसका मैं नाम देता हूं F cos alpha, F cos alpha, और इधर एक कंपोनेंट आएगा हॉरिजॉन्टल जो होगा एफ साइन अल्फा। अब अगर इस लूप पे नेट फोर्स जीरो होना है तो net force along x axis और वाई एक्सिस बैलेंस होना चाहिए। तो अब एक्स वाई वर्टिकल में देखो, वर्टिकल में लग रहा है एफ कॉस अल्फा और नीचे आ रहा है एफ टू, तो ये दोनों आपस में net force along y axis must be equal to zero, क्योंकि नेट फोर्स जीरो है तो net force along y axis और net force along x axis वो सारे इक्वल होंगे, जीरो होंगे और बैलेंस करेंगे। तो वाई एक्सिस में इसका मतलब ये हुआ कि एफ कॉस अल्फा अकेले बैलेंस करेगा किसको, एफ टू को, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। इसका मतलब ये भी हुआ कि एक्स एक्सिस में फोर्स देखो, एक्स एक्सिस में आ रहा एफ साइन अल्फा और इधर आ रहा एफ वन और इधर आ रहा है एफ टू, मतलब एफ थ्री अकेले बैलेंस करेगा एफ, एफ साइन अल्फा और एफ वन को, मतलब एफ वन एफ वन नहीं, एफ साइन अल्फा और प्लस ये वाला मेरा F one must be equal to F three. तो ये जो दो इक्वेशन है, ये एफ साइन अल्फा अगर इन दोनों को मैं सॉल्व कर लूँ तो मुझे एफ की वैल्यू पता चल जाएगी। तो यहाँ से मैं अगर सॉल्व करूँ तो एफ साइन अल्फा की जो वैल्यू है वो आ जाएगी F three minus F one. अब इस वाले इक्वेशन और इस वाले इक्वेशन को स्क्वायर करके जोड़ दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि एफ की वैल्यू कितनी होगी।
स्क्वायरिंग एंड एडिंग इक्वेशन, हाँ इन दोनों इसको, इस, इसको और इसको स्क्वायर करके ऐड कर दोगे तो एफ कॉमन हो जाएगा और cos square alpha plus sine square alpha, और यहाँ से मुझे मिलेगा एफ टू का स्क्वायर प्लस ये स्क्वायर आएगा F three minus F one का होल स्क्वायर, मतलब sine alpha cos alpha one आ जाएगा, मतलब एफ की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी F two square plus F three minus F one का स्क्वायर अंडर रूट। तो ये मैग्नीट्यूड ऑफ द एफ है, जो कि हॉरिजॉन्टल से अगर डायरेक्शन में निकालना तो आप निकाल सकते हो, जो कि हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल से अल्फा डिग्री पर आएगा। तो F two square F three minus F one, देखो F two square F three minus F one का स्क्वायर, मतलब कुल मिला के हम लोगों के पास डी ऑप्शन सही है। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा।